दोस्तों स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में दोस्तों कावरी इंजिन को लेकर एक अच्छी खबर आई है कावरी इंजिन का कोर अब फाइनली स्टेबल हो चुका है जी टी आरी बहुत जल्द कावरी ड्राइ इंजिन के हाई अलिट्यूड ट्राइल्स को शुरू करने वाली है ये इंजिन अपने ड्राइ वेरियंट में 46 के अन का थ्रस्ट जनरेट करता है इसे एक रेशियन इल्यूशन 76 ट्रांसपोर्ट एक राफ्ट के उपर टेस्ट किया जाना है इससे पहले 2010 में ऐसे ट्राइल्स किये गए थे लेकिन अभी यूक्रेन और रेशिया वार के कारन ये ट्राइल्स पोस्ट पॉन हो गए है लेकिन अभी जो जी टी आरी का री डिजाइंड कावरी इंजिन कोर है वो एक ज़्यादा स्टेबल इंजिन है और उसके ज़्यादा टेक्निकल इशूस है जैसे कि हाई थ्राइटल टेस्टिंग के उपर जो नौइस जनरेट होती थी और जो कंबर्शन फ्लिकर होता था उसको भी फिक्स कर लिया गया है और इसके साथ ही इसे मल्टिपल टाइमस वैलेट भी कर लिया गया है और ग्राउंड रिग ट्राइल्स भी इस इंजिन के कर लिये गये है GTRE का प्लैन था कि इसका इनिशल फ्लाइट रियलाइज 2024 तक हो जाए जो कि अभी थोड़ा टाइम डिले हो सकता है क्योंकि ये काफी इंजिन को रिलाइबिल्टी, सेफटी और एर वर्धिनस प्रूव करने के लिए इस इंजिन को एक फ्लाइंग टेस्ट बैट जहां एक फ्लाइंग एक कराफ्ट की उपर टेस्ट किया जाए GTRE एक इल्यूशन 76 एक कराफ्ट की उपर मौडिफिकेशन करेगी जिसमें इसमें ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स लगाए जाएंगे जो कि इस ट्राइल्स के लिए जूरी है इसमें मेकैनिकल, अलेक्ट्रिकल और फ्यूल सिस्टम्स को इंटिगेट किया जाएगा इस इंजिन को पाइलेट कॉक्पिट से कंट्रोल करेगा और काफी टेक्सी ट्राइल्स के बाद इसको फ्लाइ ट्राइल्स में टेस्ट किया जाएगा इल्यूशन 76 ट्रांसपोर्ट एक क्राफ्ट मैक 0.6 की स्पीड के उपर टेक आफ करेगा और ये 6000 मीटर के उपर क्रूज करेगा जिससे कि इस इंजन की प्रफॉर्मेंस को चेक किया जाएगा और हर एक फ्लाइट एक घंटे की होगी और ऐसी 40 से 50 फ्लाइट की जाएगी जिसके बाद इस इंजन को वैल जेट किया जाएगा DRDO और GTRE ने मिलकर एक नया फैन सेक्शन बनाया है जिसमें एक इंप्रूवड रडार क्रॉस सेक्शन है और इसके साथ ही एक नया आफ्टर बर्नर सेक्शन बनाया है जो कि इस इंजन के साथ लगा जाएगा इस आफ्टर बर्नर सेक्शन के साथ ये 76 के अंद का तरस जनेरेट कर पाएगा जो की मैंड फाइटर एक्राफ्ट जैसे की LCT जिस मक 1A के लिए तो सफिशेंट नहीं होगा लेकिन ये हमारे अनमैंड प्लैटफर्म्स जैसे की फिचुरिस्टिक अनमैंड फाइटर एक्राफ और हमारे घातक ड्रोन के लिए इस्तेमाल किया सकेगा हमारा घातक ड्रोन 46 के यंद का ड्राइट तरस वाला एंजन इस्तेमाल करेगा तो चलिए इस एंजन के बारे में डिटेल में जानते हैं कावरी ड्राइ इंजिन का एक डेरिवेटिव है जिसमें एक आफ्टर बर्नर सेक्शन नहीं होगा जानी कि ये इंजिन एक ड्राइ इंजिन होगा और इसे भारत के पहले अन्मेंड स्टेल्थ कॉमबेट एक क्राफ्ट प्रोग्राम के लिए बनाया जा रहा है ये हमारे घातक ड्रोन के लिए बनाया जा रहा है अभी तक इसके बारे में ज़्या जानकारी बाहर नहीं आई है लेकिन ऐसी जानकारी हमें पहले ही आपको दे दी थी कि इसकी इंजिन की टेकनोलोजी को लेकर बहुत सारा काम चल रहा है और इसको एक acceptable level के उपर लाने की कोशिच की जा रही है जिसके बाद इसको एक stealth platform में इस्तिमाल किया जा सकेगा इसके gas turbine blades की उपर खास तोर पर काम किया गया है कावरी dry engine एक dry thrust generate करेगा जे 52kn का dry thrust generate करेगा और अभी ये initial ground testing से गुजर रहा है कावरी dry engine का 52kn का dry thrust होगा इसके एक pre-product type variant ने पिछले साल ही initial ground testing complete कर ली थी इस engine में एक नई fluidic thrust vectoring exhaust nozzle होगी जो की खास तोर पर हमारे unmanned stealth combat aircraft program के लिए develop की गई है DRU का plan है कि एक technology demonstrator जैसे किड stealth wing flying test bed shift का नाम दिया गया है उसको टेस्ट किया जाएगा इसको इसी साल के अंत में टेस्ट किया जाएगा और इसे एक NPO section 36 MT turbofan engine पावर करीगा ये एक Russian engine है और इसके बाद इस design के flight dynamics की उपर जो data है उसे collect किया जाएगा और टेस्टिंग की जाएगी जिसके बाद धीरे धीरे इसके design में और improvements की गएगी और बाद में unmanned stealth combat aircraft program का एक prototype develop किया जाएगा और एक बार जब flight वर्दी कावरी dry engine का prototype तयार हो जाए तो उसके बाद एक test bed aircraft के उपर अगले तीन से चार सालों में इसकी flight certification कर ली जाएगी जो घातक stealth u-cab होने वाला है वो एक 15 तन का stealth u-cab होने वाला है और इसके लिए एक dry engine काफी suitable engine होगा घातक drone है वो एक stealth drone है और उसके लिए हमें एक ऐसे engine की जूरत है जो कि कम से कम infrared heat signature generate करे जिससे कि इस aircraft को ना तो radar से detect किया जा सके और ना ही किसी दूसरे aircraft के infrared search and track system से detect किया जा सके और जिए ज़्यदा से ज़्यदा stealth ही बना रह सके DRDO को इस engine को develop करने के लिए जो पैसा है वो मिल चुका है अभी जो दूसरे देशों ने ऐसे UAV बनाए हैं जैसे के रशिया और चाइना ने बनाए हैं उनको अभी तक सिर्फ after burning engines के साथ ही देखा गया है लेकिन ऐसी जानकारी है कि उनको धिरे धिरे flat low heat nozzle exhaust वाले engine मिल जाएंगे जब वो अपनी production में एंटर होंगे इससे पहले इस aircraft को लेकर काफी नई तस्वीरें भी सामने आई थी जिसके बारे में ऐसा बताया गया था कि इस aircraft के उपर काम काफी तेजी से चल रहा है इस engine के लिए सबसे खास इसका component जो है वो इसका कावरी dry engine ही है क्योंकि ये पहला हमारा एक ऐसा attempt होगा जो कि हमारे कावरी engine से drive किया जा रहा है जो कि हमारे किसी aircraft में इस्तिमाल किया जाएगा अभी तक जो हमारा कावरी engine प्रोग्राम था उसमें काफी problems थी और जो उसके साथ problems थी वो उसके after burner section के साथ ही थी जाने की वो wet thrust जड़ा generate नहीं कर सकता था लेकिन जो उसका dry thrust था वो ठीक था वो 50kN के करीब का dry thrust generate कर सकता था इसलिए हमारे कावरी engine का ही एक derivative बनाया जा रहा है जो कि हमारे घातक drone में इस्तिमाल किया जाएगा इसके साथ ही जैसी जानकारी मिली है कि इसके engine blades की उपर भी काफी काम किया गया है और धीरे धीरे जब इस कावरी dry engine की development चलेगी तो इससे इस technology में काफी refinement आ जाएगी और हम हमारा खुद का एक after burner वाला काफी advanced engine आसानी से develop कर सकेंगे इससे पहले हमने आपको जानकारी दी थी कि DRDO ने defense ministry को एक proposal दिया था कि वो एक high capacity engine develop करना चाहते हैं जो कि AMCA program के लिए हो लेकिन defense ministry ने उन्हें ये जानकारी दी थी कि आप पहले कावरी dry engine की उपर काम करें और उसके बाद जब आप इस engine को लेकर successful हो जाएंगे उसी के बाद ही आपको एक high capacity engine को develop करने के लिए funds दिये जाएंगे इससे पिशे logic ये था कि पहले एक छोटा engine develop किया जाए और उसके उपर अपनी technology को perfect किया जाए और experience के इन किया जाए और उसके बाद ही किसी बड़े engine project की तरफ move on किया जाए जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि अभी तक जो दूसरे देशों ने engine develop किये हैं उनके पास पहले ही छोटे engines को develop करने का experience था लेकिन जब हमने engine development शुरू की थी तब हमने शुरू से ही एक high capacity engine को develop करने कोशिश की थी जो कि चाहे कि दूसरे देशों के engines के मकाबले में कम capacity वाला था इसलिए सही course of action यही था कि पहले एक शोटा engine develop किया जाता और इसके बाद धीरे धीरे उसके उपर जो experience गेंड किया जाता और उसके बाद ही एक नया engine develop किया जाता जो कि high capacity engine होता लेकिन अभी इस गलती को सुधारने की कोशिश की जा रही है और अभी कावरी dry engine की development के बाद और इसकी success के बाद हम एक नया engine develop करेंगे जो कि जहां तो किसी दूसरे देश के साथ joint venture में होगा और जहां वो हमारे डिया डियो द्वारा खुड develop किया जाएगा जो कि ये काफी high capacity 110 के अं थ्रस्ट प्रड्यूस करने की capability वाला engine होगा इसके साथ ही ऐसी जानकारी है कि बोईंग को भारत को F-15EX fighter jet बेचने का approval मिल गया है और अभी बोईंग भारत को formally F-15EX fighter jet ओफर कर सकता है अभी भारत हमारी एर फोर्स की जो fighter jet की कमी है उसको पूरा करना चाहता है और अमेरिका इस कमी को पूरा करने के लिए अपने F-15EX fighter jet और F-16 के एक derivative F-21 fighter jet को ओफर कर रहा है और इसके साथ ही बोईंग अपने F-18 Super Hornet fighter aircraft को भी ओफर कर रहा है American Lobby की ये पूरी कोशिश है कि जो नया ओर्डर भारत दे वो एक American fighter jet का ही हो और इसलिए American companies अपने नए नए आफर लेकर सामने आ रही है F-15EX fighter jet की ओफर को लेकर बहुत बार्केट साइस भी किया गया है क्योंकि experts का मानना है कि हमारे पास पहले ही इसी class का एक fighter jet सुखोई 30M के एक क्राफ्ट अवेलिबल है जो कि काफी बड़े numbers में अवेलिबल है तो अभी फिर से एक ऐसा fighter jet ख्रीदना लॉजिकल बात नहीं होगी जो कि हमारे पहले से मौजूद fighter jet के साथ comparable है और उसी class वाला है experts के मताबिक हमें राफेल fighter jet की class कई एक fighter jet की जूर्थ है जो कि एक multi road fighter aircraft हो लेकिन अभी जैसे जैसे जियो politics का scenario बदलता जा रहा है तो ये कहना गलत नहीं होगा कि शायद American fighter jets के offer को भी consider किया जाए तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जू लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जै हंद जै भारत कर दो दो आपको जाए